Hello friends, welcome to the Study Bharat. Study Bharat में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम है अमन वोरा। तो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे U G C N T NET का पेपर वन का लेक्चर नंबर फोर्टी थ्री, जिसका नाम है classroom communication previous year question. ये टीचिंग एप्टीट्यूड में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका Classroom communication हमने पहले कर चुके हैं, आज हम इसके previous year question करेंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए, और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो फ्रेंड्स, आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके ऊपर आपको डेली का वीडियो लिंक मिलेगा, तो आपको वीडियो ढूंढना नहीं पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप डेली बस टेलीग्राम पे ऊपर जो वीडियो लिंक है उसको फॉलो कीजिए। अगर आपको पेपर वन का study material चाहिए, इसकी कॉस्ट है बारह सौ रुपये। तो ये आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगा। तो ये आपको कंप्लीट और अपडेटेड सिलेबस मिलेगा। इसके बाद आपको कोई भी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। U G C NET paper one का study material जो है वो पी डी एफ में भी अवेलेबल है, जिसकी कॉस्ट है फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़। ये फुल कोर्स है। अगर आपको विदाउट मैथ और रीजनिंग चाहिए, इसकी कॉस्ट है थ्री फिफ्टी रुपीज़। ये भी हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। तो अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं, इसकी कॉस्ट है दो सौ रुपये। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको डेली लिंक तो देंगे, साथ में पी डी एफ देंगे। अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे हमारा तो वो बिल्कुल फ्री है, उसमें आपको अकेला वीडियो लिंक मिलेगा। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो इसकी ज्वाइनिंग फ़ीस है टू हंड्रेड। तो इसमें आपको वीडियो लिंक भी मिलेगा, साथ में उसका पी डी एफ भी मिलेगा। आपको अपनी सारी जानकारी, पूरा अपना पूरा एड्रेस हमें इस नंबर के ऊपर सेंड करना है। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, तो आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। बाकी की जानकारी आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे Classroom communication के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, पहले हमने Classroom communication कर लिया था, हम देखेंगे कि इसके प्रीवियस क्वेश्चन कौन कौन से आ चुके हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, the type of communication that the teacher has in the classroom is term as. यानी कि जब टीचर क्लास में पढ़ा रहा है तो वो कौन सी कम्युनिकेशन के अंदर आता है। तो आपके सामने ऑप्शन है intrapersonal, mass communication, group communication या फेस टू फेस कम्युनिकेशन। तो इसका आंसर है ग्रुप कम्युनिकेशन। ठीक है फ्रेंड्स, ये कौन सी कम्युनिकेशन है जिसमें जो एक टीचर है क्लास में जो पढ़ा रहा है वो कौन सी टाइम है, वो है ग्रुप कम्युनिकेशन। ठीक है फ्रेंड्स, वैसे इसका आंसर जो है वो फेस टू फेस भी हो सकता है, तो यहाँ पे सी इसका आंसर बताया गया है, तो इसका आंसर सी होगा। ठीक है friends, classroom communication must be, classroom communication क्या होता है? Teacher centric, student centric, journal centric या टेक्स्ट बुक सेंट्रिक। तो ये होता है स्टूडेंट सेंट्रिक। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है successful communication in classroom teaching is.
यानी कि जो क्लासरूम में जो टीचिंग है, जो शिक्षण है, वो कैसे, किस हिसाब से सक्सेसफुल होगा, सर्कुलर, रेसिप्रोकल, डायरेक्शनल या इन्फ्लुएंस। तो इसका आंसर है बी, रेसिप्रोकल। ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है classroom communication is normally considered as. जो Classroom communication है उसे नॉर्मली कैसे कंसीडर किया जाता है, फैक्टिव, कॉग्निटिव, इफेक्टिव या सिलेक्टिव। तो इसका आंसर है सी, इफेक्टिव। तो figure out the components of non verbal communication in a classroom from the following. आपको इसमें से नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को ढूंढना है। देखिए आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें चार में ढूंढना है कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कौन से हैं। मैंने आपको ये सारे क्वेश्चन कराए हैं, आपको इसमें से क्वेश्चन ढूंढने हैं। तो इसका आंसर है D, facial expression, kinesics and personal space. Next है which of the following are the basic factor of effective listening, यानी कि जो इफेक्टिव लिसनिंग है इसके बेसिक फैक्टर क्या है। तो देखिए opinionation, stare and glare, the interruption, aggressive questioning, continuous cues and frequent movement, me tooism, glancing sideways and offering advice, ये acknowledgement of the thought, reflection and the asking open ended question. ठीक है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर है option number D. As a good class communicator you are supposed to know your, अगर आप एक क्लास कम्युनिकेटर, अच्छे क्लास कम्युनिकेटर हो तो ठीक है, you are supposed to know your, तो आपको इसमें क्या पता होना चाहिए। देखिए ऑडियंस इमोशन, यानी कि अगर आप एक एक अच्छे क्लास कम्युनिकेटर हो तो आपको क्या चीज़ आनी चाहिए। देखिए audience emotion, silence cues, artful pause या काउंटर आर्गूमेंट। तो आपको आर्टफुल पॉज आना चाहिए, यानी कि जब आप किसी क्लास, अगर आपको ये पता है कि आप एक अच्छे कम्युनिकेटर हो, ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपको किस किस चीज़ पे रुकना है। ठीक है, जैसे होता है ना कि कोई स्टेज पे कोई अपनी बात कहे तो जो व्यक्ति है वो, जो ऑडियंस है वो तालियां बजाने लग जाए, तो वो जो कम्युनिकेटर है वो थोड़ी देर के लिए रुक जाता है, उसके बाद अपनी बात शुरू करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे आज के क्वेश्चन। तो हम जो भी टॉपिक करेंगे साथ में उसके क्वेश्चन करते जाएंगे। तो फ्रेंड्स मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।